Hi everyone, welcome back to my channel. I hope you are guys doing well. So guys, आज के इस वीडियो में मैंने ये Soft makeup look किया है और विंटर में मेकअप कैसे करें ये भी मैं बताने वाली हूँ। आप स्किन को कैसे प्रेप करते हैं ये भी बताने वाली हूँ। और बहुत ही सटल सा, बहुत ही लाइट सा ही मेकअप किया है मैंने और बहुत ही सॉफ्ट सा ही आई मेकअप किया है इस लुक में। सो एंड तक ज़रूर देखना वीडियो एंड चैनल पे न्यू हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। एंड आज की इस वीडियो में मैंने जो लेंस यूज़ किया है ये फ्रेश लुक के हेजल कलर है, सिक्स मंथ वाले लेंस है। एंड लव अर्थ का फेस मिस्ट यूज़ कर रही हूँ, एज ए टोनर यूज़ कर रही हूँ। मैंने पहले ही फेस वॉश कर लिया था एंड टोनर को ड्राई होने के बाद पॉन्ड्स का super light gel moisturiser use कर रही हूँ, क्योंकि मेरी स्किन जो है बहुत ही ज़्यादा ऑयली है और मेरी स्किन जो है थोड़ा सा टेक्सचर है, थोड़ा सा पिगमेंटेशन फ्रैकल्स वगैरह है, तो मैं जो है जेल बेस्ड प्रोडक्ट्स ही ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, वरना एक्ने वगैरह की प्रॉब्लम हो जाती है मुझे। तो मॉइस्चराइज़र को अच्छे से अप्लाई करना है आपको, स्पेशली विंटर में आपको डबल कोट करना है मॉइस्चराइज़र का, सिंगल कोट से काम नहीं चलता है। आफ्टर मॉइस्चराइज़र में ये आस्था बेरी का विटामिन सी का सीरम यूज़ कर रही हूँ। आपको सीरम यूज़ करना है विंटर में स्पेशली अगर आपकी ड्राई स्किन है और आप एक बिल्कुल सटल सा ही बेस आते हो, बिल्कुल सॉफ्ट सा जो ब्लेंडेड हो स्किन में मर्ज हो जाए, तो आपको इस सीरम भी यूज़ करना है। एंड ये फेसेस कनाडा का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ गाइस, बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्राइमर है ये। लाइक ऐसा है कि मैक का स्टॉप क्रीम कंपेयर कर सकते हो ऐसा है, और बहुत ही ग्लो भी करता है ये फेस में, एज अ नेचुरल हाइलाइटर का काम करता है। प्राइमर के बाद मैं एज अ करेक्टर मैं थोड़ा सा डार्क शेड का कंसीलर ले रही हूँ मैं, जैसे क्राइलोन का मैंने एज अ बेस भी यूज़ कर सकते हो आप। अपने स्किन टोन से डार्क होना चाहिए, एक दो टोन डार्क होना चाहिए। एंड ये फॉरएवर फिफ्टी टू का डबल जीरो सिक्स नंबर और पैक का फाउंडेशन मिक्स करके मैं अपने स्किन टोन का मैचिंग का शेड बना रही हूँ, क्योंकि दोनों फाउंडेशन एक तो मेरी स्किन टोन से फेयर था और एक था डार्क। आजकल वैसे भी मेरा स्किन टोन जो है वो थोड़ा सा डल हो गया है, विंटर में हो जाता है, जैसे कि मेरा भी हो जाता है, किसी किसी हो जाता है विंटर में थोड़ी स्किन टोन जो है वो डाउन हो जाती है, इसलिए मैं फिर भी अपने एग्जैक्ट टोन का ही अपना शेड बनाऊंगी। दोनों को मिक्स करके अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, मुझे पूरी फुल कवरेज का मेकअप नहीं चाहिए, बिल्कुल सटल मेकअप करना हो तो आपको पूरी फुल कवरेज का मेकअप करने की नीड नहीं पड़ती है। एंड ये फॉरएवर फिफ्टी टू का कंसीलर है, एल जीरो सॉरी गाइस, हाँ डबल जीरो वन शेड का कंसीलर है। इसको एज अ हाईलाइटिंग के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ। इसको हाईलाइटेड पॉइंट जैसे कि अंडर आई, सेंटर फॉरहेड, जो भी यूजुअल हाईलाइटेड पॉइंट है वो उसमें यूज़ करके अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। एंड गाइस कोई सी भी लिपस्टिक लेके आपको एज अ ब्लश यूज़ करना है। मैं ब्लशर जो है थोड़ा सा अपलिफ्टिव टेक्निक से ब्लशर यूज़ कर रही हूँ। पीछे की तरफ मैं ज़्यादा रख रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मेरा फेस जो है ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा चबी हो गया आजकल। आजकल मेरा गाइस वेट गेन हो रखा है, तो कोई कमेंट में आके मुझे गोलगप्पा मत बोलना, ठीक है। <clears throat> हाँ डाइटिंग शुरू कर दी है वैसे भी मैंने। अब अंडर आई पे गाइस मैं बनाना पाउडर यूज़ कर रही हूँ मैं, ताकि मेरे जो क्रीजेज है, क्रीजेज आ जाती है अंडर आई पे। अगर हम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं ऑब्वियसली हमारे जो क्रीजेज आ जाती है उसको हम अच्छे से पाउडर से लॉक कर सकते हैं, बनाना या translucent powder. And all over मैं थोड़ा थोड़ा ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज़ कर रही हूँ ताकि अच्छे से बेक हो जाए। उसके बाद कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ मैं। अब देखो इससे ना अलग ही फिनिशिंग आती है और मेकअप जो है लॉन्ग लास्टिंग और स्टे लॉन्ग भी रहता है इस तरीके से, और क्रैक्स भी कम आते हैं। शुगर का कंटूरिंग ले रही हूँ, ब्रॉन्जर ले रही हूँ मैं। इसको ब्रॉन्जिंग कर रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा गॉडी वाला नहीं करूँगी। एज यूजुअल आपने हमेशा देखी होगी, चाहे क्लाइंट की हो या चाहे अपनी हो, मैं बहुत ही ज़्यादा गॉडी कंटूरिंग नहीं करती हूँ। भले मैं ब्लश ज़्यादा यूज़ करती हूँ, ये आई मैजिक का ब्लश पैलेट यूज़ कर रही हूँ। इसमें से थोड़ा सा पिंक शेड लेके अपना जो क्रीम ब्लश था उसके ऊपर फिर से एक टचअप दे रही हूँ ताकि वो लॉक हो जाए। मेनली गाइस पाउडर ब्लश क्या होता है, अप्लाई करने के थोड़ी देर, थोड़े मतलब कुछ आवर्स बाद क्या होता है, थोड़े वो गायब हो जाता है। तो आपको पाउडर ब्लश से एक बार और कोटिंग करनी, क्रीम ब्लश आपको करना ही करना है अगर आप लॉन्ग लास्टिंग ब्लश चाहते हो तो। एंड आईब्रो को फिल कर रही हूँ। I already मेरी आईब्रो बहुत ही ज़्यादा लाइट है और मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी आईब्रो आजकल पता नहीं कैसे उड़ गई है, <laughs> गंजी हो गई मैं आईब्रो से। बालों से तो गंजी थी, मैं आईब्रो से भी गंजी हो चुकी हूँ। एंड उसी बेस को लेके मैं आईलिड की जो शेप है गाइस, मेरी आईब्रोज को जो शेप है उसको मैं क्लियर क्लियर फ्रेश लुक देने के लिए वही यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा फेयर कंसीलर जो है वो मैं लिड पे यूज़ कर रही हूँ। जो लाइन बनाते हैं ना गाइस वो हम आईब्रो के नीचे से, वो ज़्यादा फेयर अपनी स्किन टोन से बहुत ज़्यादा फेयर से नहीं करे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आप रियलिटी में मेकअप कैसे दिखता है वो देखना चाहते हो तो ठीक है, फ़ोटो में तो अच्छा लगता ही है बट रियल में नहीं अच्छा लगता है। आई शेडो के लिए जैकलिन हिल के पैलेट लिए, मेटालिक शेड लेके सीधा डायरेक्ट आप, मैंने पहले ही मेटालिक शेड फिंगर से लेके इनर कॉर्नर की तरफ हाफ लिड तक अप्लाई कर लिया। बहुत ही ईजी आई शेडो करूँगी मैं इसमें। आप ये पार्टी मेकअप डे नाइट कहीं भी कर सकते हो, ये सबसे ज़्यादा चलने वाला मेकअप है और आई मेकअप जो है और मुझे ये स्पेशली बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और गाइस वुडेड आइज में जो है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
उसके बाद एक हीना टाइप का कलर ले रही हूँ मैं, थोड़ा सा पीच और हीना ब्राउन टाइप का कलर है, उसको मर्ज कर लेना। आउटर कॉर्नर पे आपको डार्क शेड देना है, ब्लैक और ब्राउन का शेड लेके मैं उसको मर्ज कर रही हूँ। हल्का सा पीछे की तरफ जो है वो स्मोकी इफेक्ट दे रही हूँ मैं, थोड़ा सा ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करने में गाइस आपको कोई भी कंजूसी नहीं करनी है, मैं हमेशा बोलती हूँ ब्लेंड की कंजूसी नहीं करनी है, टाइम इतना नहीं लगता अगर आप सही टेक्निक से ब्लेंड कर रहे हो तो। आपको फ्री हैंड ब्लेंड कर लेना है। एंड मैं काजल यूज़, लाइनर यूज़ नहीं करूँगी, ब्लैक आई शेडो लेके स्मज लाइनर यूज़ कर रही हूँ हुडेड आइज़ के लिए। बहुत ही ज़्यादा बेस्ट टेक्निक है हुडेड आइज़ में। और लाइक लाइनर जो है वो इतना अच्छे फिर फिनिशिंग भी नहीं आती और अच्छा भी नहीं लगता है, तो आप हमेशा स्मज ही प्रेफर करें अगर आपके हुडेड आइज़ है तो, लाइक मेरी तरह, ठीक है। उसके बाद ये आई मैजिक का पिगमेंट ले रही हूँ, पी सिक्स नंबर का पिगमेंट है, ये थोड़ा सा गोल्डन और पिंक टाइप का रिफ्लेक्शन दे रहा है, हल्का सा पिगमेंट यूज़ कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा और शाइनी शाइनी लगे मेरा आई मेकअप जो है। देखो गाइस कितना इजी मेकअप किया मैंने। लाइट शेड पहले मेटालिक लिया, फिर medium shade and outer corner पे dark shade and lash line पे थोड़ा सा ब्लैक शेड मर्ज कर दिया। एंड फेसेस कनाडा का ब्राउन काजल ले रही हूँ। अगर आप ब्राउन काजल की सर्च में हो तो आप ये फेसेस कनाडा का ब्राउन काजल ले सकते हो, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा एंड पिगमेंट है भी। एंड पीच कलर के आई शेडो से लोअर लैश लाइन पे ब्लेंड कर दिया। एंड मस्कारा यूज़ कर रही हूँ मैं, लैशेज यूज़ नहीं करूँगी आज। तो मस्कारा क्या है, मैं भर भर के मस्कारा लगाऊंगी, दो से तीन कोट मस्कारा लगाऊंगी। जो मेरे चार लैशेज है उनको अच्छा तो दिखाना ही है, तो थोड़ी वॉल्यूम के रेट देखो गाइस, मेरी चार लैशेज भी कितनी अच्छी लग रही है आफ्टर टू और थ्री कोट ऑफ मस्कारा, ठीक है। जो भी फॉल आउट से जो भी मेरा एक्स्ट्रा पाउडर उसको डस्ट आउट करने के बाद मैं शुगर का मेकअप सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ। मैंने आइज़ को कवर कर लिया है क्योंकि गाइस मेरा जो मस्कारा था वो वॉशेबल था, इसीलिए मैंने कवर कर लिया था, ठीक है। आई मैजिक का ये मैजिक हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ गाइस, ये बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत से भी बहुत ही ज़्यादा। और ये समथिंग थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड में आ जाता है। और गाइस बहुत ही ज़्यादा, अगर आपको एक अच्छा हाइलाइटर की रिसर्च में तो आप ये वाला हाइलाइटर आंख बंद कर कर ले सकते हो, मेरी गारंटी भी ले सकते हो आप। हाइलाइटर अप्लाई करने के बाद मैं ब्लश की कोटिंग ज़रूर करती हूँ क्योंकि हाइलाइटर इतना ब्लेंड नहीं हो पाता है ब्रश से, तो एक बार ब्लशर और अप्लाई करो तो उसके चंके पार्ट्स जो है वो विजिबल नहीं होते, ब्लेंड हो जाते। एंड एंड लिपस्टिक की मैंने दो शेड मिक्स किया था, ब्राउन और थोड़ा सा पिंक शेड मिक्स कर ये मैंने शेड अप्लाई किया। एंड गाइस देखो मेरा आई मेकअप कितना प्यारा लग रहा है और बिल्कुल सटल सा आई मेकअप लग रहा है, बिल्कुल सिंपल था, बिगिनर कोई सा भी कर लेगा जिसको मेकअप का एम भी नहीं आता है। एंड ये लुक कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड गाइस चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।